एक फोजी का दर्द क्या होता है? उन कुर्सी वालों को दिखाना चाहूंगी, बताना चाहूंगी एक फोजी की मज़बूरी? हमें मत छुट्टी दो, हमें मत छुट्टी दो, मत भत्ता दो, बस काम यही अब करने दो चाहे वेतन आधा कर दो, पर कुत्तों में गोली भरने दो, कुत्तों में गोली भरने दो हर हर मोधी हर हर मोधी घर घर मोधी यह नारा सर के पार गया एक दो कोड़ी का जेहादी सैनिक को ठपड मार गया सैनिक को थपड मार गया अरे थपड खाए गद्दारों के थपड खाए गद्दारों के इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मागे सैनिक है कोई भड़े के मजदूर नहीं कोई भड़े के मजदूर नहीं अब और नहीं लाचार करो हम जीते जी मर जाएंगे, खुद को देख न पाएंगे, इस वर्दी पर शरमाएंगे, फोजी वर्दी पर शरमाएंगे, या तो कस्मीर उन्हें दे दो, अरे सुन लो, सुन लो, दिल्ली वालो, सुन लो, या तो कस्मीर उन्हें दे दो, या आर पार का काम करो, अब सैना को तो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम कुरसी पे आराम करो इस राजनीति ने गाटी को सरदर्द बना कर चोड़ा है भारत के वीर जवानों को ना मर्द बना कर चोड़ा है ना मर्द बना कर चोड़ा है मा का आचल सुच रहे भारत मा का आचल सुच रहे हम ऐड़ा किस तरह गड़दरों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन किया माने बेटे को तो ने नक कटाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्यलाचारी थी कुछुटों की टोली कैसे तुम सेरों पर भारी थी घीदर भेटा पैदा करके वो मा कहते हैं एक फोजी से कि गीगर बेटा पैदा करके मैंने कोखल जाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अब वो फोजी अपनी मा के बात सुनकर कहता है के मां इतना भीला चार नहीं था मां मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मां हम कौन गदारों से गोली का आदेश नहीं दिल्ली के दर्बारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा गिन गिन कर मैं बद्ला लूँगा, कसम याज खाता हूँ तू गुडिया से कह दे मा, ना बुझ दिल उसका भाई है सुन कर नाटा लो यारो, सिर्फ सुन कर नाटा लो यारो एक फोजी के जस बातों को, अन्होनी होने से पहले फैला दो इन बातों को तुम फैला दो इन बातों को बहना के सच्चे भाई हो तो सब को बता दो इन बातों को एक फोजी का दर्द भरत मता की जे भरत मता की जे भरत मता की जे